दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel government jobs Gyan पर। दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए SSSB की दो बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड की तरफ से दोनों भर्तियों के notification जारी हो चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी स्टार्ट हो चुकी है। इन दो बड़ी भर्तियों के फॉर्म भरना बिल्कुल मत भूलिएगा। इन भर्तियों के लिए आप मेल फीमेल बोथ अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि क्या यहाँ पर पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज वैकेंसीज है, क्या कंप्लीट eligibility क्राइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की notification की Pdf डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए आपको ये वीडियो शुरू से लेके अंत तक बिना स्किप किए हुए देखनी होगी। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं SSSB की दो बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो फर्स्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है Subordinate Service Selection Board अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड में क्लर्क पोस्ट के लिए। जी हाँ दोस्तों, क्लर्क के लिए 160 वैकेंसीज निकली है। सैलरी 19,900 लेवल 2 के अंतर्गत प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। ग्रेजुएट लॉ से आप अप्लाई कर सकते हो। 18 से 37 वर्ष आयु सीमा है। जनरल कैंडिडेट्स के लिए एक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क है। S C B C W S candidates के लिए दो सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क है। ई एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए दो सौ रुपये आवेदन शुल्क है। फिजिकल हैंडीकैप्टेड कैंडिडेट्स के लिए पाँच सौ रुपये आवेदन शुल्क है, जो कि आप online debit card, credit card या इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन एग्जाम इंटरव्यू के आधार पे। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। पंजाब जॉब लोकेशन है S S S B dot Punjab dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं 12 अप्रैल 2021 से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 10 मई 2021 है। फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट भी 13 मई 2021 है। दोस्तों, जो सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है School Librarian पोस्ट के लिए। 750 वैकेंसीज निकली है। 25,500 लेवल 4 के अंतर्गत सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बारहवीं पास प्लस डिप्लोमा से आप अप्लाई कर सकते हो। 18 से 37 वर्ष आयु सीमा है। जनरल कैंडिडेट्स के लिए एक हज़ार रुपये, S C B C W S के लिए दो सौ पचास, ई एक्स सर्विसमैन के लिए दो सौ, फिजिकली हैंडीकैप्टेड के लिए पाँच सौ रुपये आवेदन शुल्क है, जो कि आप online debit card, credit card या इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन इसमें आपका रिटन एग्जाम या इंटरव्यू से होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। पंजाब जॉब लोकेशन है S S S B dot Punjab dot G O V dot in portal से ऑनलाइन कर सकते हो। इसके लिए आवेदन 5 अप्रैल से चल रहे हैं। लास्ट डेट 26 अप्रैल 2021 है। फीस पेमेंट आप 29 अप्रैल 2021 तक कर सकते हो। दोस्तों, इन दोनों भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट नंबर की जो टेबल है इसके एंड में official notification Pdf का लिंक दिया गया है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो इसकी notification की Pdf ओपन हो जाएगी। क्लर्क पोस्ट के लिए कंप्लीट eligibility क्राइटेरिया आपको यहाँ पर दिया गया है। साथ साथ यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसीज की भी पूरी जानकारी दी गई है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए भी सभी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, जिनको फॉलो करके आप सिंपली ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो।
ऑनलाइन आवेदन का भी हमारे पोर्टल पर ही यहाँ पर लिंक दिया गया क्लर्क पोस्ट के लिए। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो ऑनलाइन का ये यहाँ से सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ दोस्तों क्लर्क लीगल के लिए यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर आपको दिए गए हैं ऑनलाइन करने के लिए। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के इस टैब पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन का ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। फर्स्ट में आपको यहाँ पर आपको नेम डालना होगा और उसके बाद में father's name, mother's name, gender male या फीमेल, मैरिटल स्टेटस, उसके बाद में domicile, category, nationality, date of birth, आयु सीमा, एज लिमिट आपको यहाँ पर डालनी होगी। उसके बाद में email address, mobile number, alternate mobile number और आइडेंटिटी प्रूफ आईडी नंबर और साथ साथ यहाँ पर आपको इसी तरह से स्क्रॉल डाउन करते हुए कंप्लीट डिटेल्स फिलअप करनी होगी जो जो आपसे इसमें मांगी गई है। और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद में आपको सिंपली ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना होगा। तो दोस्तों ऐसे आप यहाँ से सिंपली रजिस्ट्रेशन करने के बाद में ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। इसी तरह सेकंड नंबर की notification भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। लिंक यहीं पर दिया गया है सेकंड टेबल के एंड में। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो इसकी भी notification की Pdf ओपन हो जाएगी। कंप्लीट डिटेल्स आपको इसी Pdf में मिलने वाली है। एग्जाम पैटर्न syllabus से रिलेटेड ऑनलाइन करने के लिए और eligibility की भी पूरी जानकारी आपको Pdf में ही दी गई है। और साथ साथ ऑनलाइन करने के लिए इसके भी यहाँ पर आपको लिंक दिया गया है। इस लिंक पर क्लिक करके आप इसके लिए भी यहाँ से डायरेक्टली Apply Online कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ से करना होगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ से School Librarian पोस्ट के लिए सिंपली रजिस्ट्रेशन करते हुए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो दोस्तों ऐसे आप सिंपली आवेदन कर सकते हो किसी भी पोस्ट के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।